इंटरनेट हम सभी की जिन्दगी में एक एहम हिस्सा बन चुका है लेकिन किसान अंदोलन के चलते हर्याना के कई जिलों में 11 फरवरी से इंटरनेट सेमाए बंद कर दी गई है जिसके चलते स्टूडेंट से लेकर दुकानदारों और ओफिस करमचारियों को भारी परिशानियों का सामना करना पड़ रहा है और तो और जिस परकार से हर्याना में रूट डायवर्ट किये गए हैं तो जीपियस के माध्यम से लोग अपने गंतेव्य तक पहुँच सकते थ और उनलाइन कुछ भी हमारा जो कि उनिवस्टी के ताप पर प्रवाइड कर आती नहीं तो मोद्वाइन तो हमारे कोई प्राइज नहीं कर पा रहे और हमें दुकान लेने आ था समान ने जो मैंने निको नान पेमेंट की तो नियों पाई और दूर में पीजी में राते हैं दस भी सर्पे वाली कोई चीज बच्चा लेता है कोई भी कॉलीज पढ़ने वाले बच्चे जेव में पैसे लखते नहीं है ओनलाइन पेमेंट नहीं हो अपारी उसके बाद इसे वाप भिजाते हैं चोड़ चोड़ी दुबांदारी है उसी प्यासर पढ़ रहा है यह जि सरकार जिम्मदार करेंगे ना बिल्कुल अजी नेट की वज़े से बहुत सारी प्रॉब्लम्स हो रही हैं कामकाज सारे ठप पड़े हैं ऑनलाइन जो भी ट्रांजेक्शन है या को ऑनलाइन वर्क है तो सारे का सारा बंद पो चुका है और इससे पढ़ाई भी बच्चों क पड़ाई जो क्योंकि एक्जाम भी बहुत मज़्दीक आ रहे हैं बच्चों के तो कहीं नहीं पड़ाई पर भी बच्चों का इससे आसर पड़ रहा है यह पिछले तीन दिन के लिए सरकार ने बिना किसे इल्टमेटम के बंद कर दिया है बड़ी परसानी हो रही है क्यों इंटरनेट बंद है और अब इंटरनेट बंद की सीमा अब्दी बढ़ा कर 15 फरवरी तक कर दी गई है जिसके चलते लोगों को भारी परिशान्य उठानी पड़ रही है इस समय पोर्ड की प्रिक्षाय भी सरपर है और विद्यार्थी ओनलाइन माध्यम से पढ़ाई करते ह मगर इंटरनेट से मैं बंद होने के कारण विद्यार्थियों की पढ़ाई पर भी असर पढ़ रहा है पंजाब केश्री टीवी के लिए कुरुक्षेतर से अशोख यादव की रिपोर्ड